दर्सकों हिंदू धर्म ग्रंत में भगवान श्रीक कृष्ण की लेलाओं से जोड़ी कही कथाएं पढ़ने और सुनने को मिलती हैं ऐसा माना जाता है कि भगवान बिश्णू ने कृष्ण आवतार में ही सबसे अधिक लीला कि इसलिए भगवान श्रेक्रिष्ण को लीला धर नाम से भी पूजा जाता है। रगवान कृष्ण बच्पन में जहां ब्रिज में लोगों की घर से माखन चुरा कर खा लिया करते थे तो वहीं सास्त्रों में ये वर्ण किया गया है कि ये जब यूगा हुए तो नदी में नहाते भी गोप्यों की वस्त चुरा लिया करते थे। और अधिकते जन्मानस आज भी यही समझते हैं कि श्रेकिष्ण नट खटकता में गोप्यों को तंग करने के उद्देश से उनका वस्त चुरा लिया करते थे। में वर्डित कथा की अनुसार एक दिन गोप्यों जब अपने वस्त उतार कर नदी में स्नान करने जल में उतरी तो वहीं भगवान स्रीकिष्ण पेड़ पर बैटकर यह सारा द्रिश्ट देख रहे होते हैं कुछ देर बाद जब गोप्यों नहाने में मगन हो गए तो स्री अब अपने वस्त दूड़ने लगी उसी समय गोप्यों की नजर छुपकर पेड़ पर बैटे स्रीकिष्ण पर पड़ी तो वे सभी स्रीकिष्ण से बोली कानहा तुम्हें घृट नहीं आती तरफ स्रीकिष्ण ने गोप्यों से कहा कि मुझे लच्ञा क्यों आएगी लच् पहां रखे हैं तब स्रीकिष्ण पहले तो चोरी की बाद से इंकार करते हैं परंतु गोप्यों की बार बार अन्रोद करने पर उन्हें बताया कि कन्याओं तुम्हारे वस्त इसी प्रिच पर हैं पानी से निकल कर ले जाओ तब गोप्यों निर्वस्त होने की कारण जल से बाहर आने में अपनी असमर्था जताती भी बुरी हम सभी तो निर्वस्त हैं ऐसे में हम जल से बाहर कैसे आ सकते हैं तब स्रीकिष्ण ने कहा कि तुम लोग नदी में इसनान करने के लिए गई थी तब भी तो तुम सभी निर्वस्त ही थी फिर अब नदी की बाहर आने मे लच्जा क्यों आ रही है तब वो भी अबोली की काना जब हम सब नदी के इसनान करने आए तो उसमें यहां कोई नहीं था यह बाते सुनकर स्रेकिस्न कहते हैं तुम लोगों ने यह कैसे सोच लिया कि यहां उसमें कोई नहीं था क्योंकि मैं तो हर पल हर जगा मौजूद हूँ और हाँ उसमें मेरे अलावा यहां आसमान में उड़ती पंचियों और जमीन पर चलने वाले जीओं ने तुम्हें निर्वस्त देखा तुम निर्वस्त होकर जल में गई तु जल में मौजूद जीओं न तुम्हें निर्वस्त देखा और तो और जल में नगन होकर प्रवीश करने से जल रूप में मौजूद वरुडदेव ने भी तुम्हें नगन देखा साथ ही तुम्हारे पूरवजों ने भी तुम्हें इसी अवस्ता में देखा क्योंकि पुर कि मिलती है निर्वस्त धस्नान करने से पित्र अत्रिप्त होकर ना राज होते हैं जिन्से बगत्ती का तेज भल्धन और सुख नष्ट होता है इसलिए कभी बें स्थो जाहिए। उसकी बाद स्रेकेशन गोपियों को वस लोटाते हुए कहते हैं कि कन्याओं जब तक मनुस्य सरीर स्तर में रूपी इस माया की बंधन में बदा हुआ रहता है तब तक वा मोच को प्राप्त नहीं कर सकता लेस मात्रा भी माया बुद्ध रहने से मनुस्य का बैकुंट धा में प्रवीश करना अज संभव है और यहीं समझाने के लिए मैंने तुपारे वस्त चुराय थे दर्सको अब तो आप समझी कहें हुँगे कि स्रेकेशन का या हाश परिहास गोपियों के प्रति उनकी आगाह नए है तो इस प्रेच्वल रियल्टी फ्यूटूप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि आप अधिक से अधिक आधिक आध्यात्मिक और पराड़िक कथाओं के बारे में चाहन सके इसके अलावा अगर आप हमारी वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पीस को में लाइक करें